हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक ते चैनल पहर इस वीडियो मेरा नाम है पुल्कित गुल और इस वीडियो में आपको एक ऐसी कंट्री बताने वाला हूँ जहां का आप एजा इंडियन सेटिजन इसली वीजा उन राइवल ले सकते हैं इस कंट्री का जो नेम है वो है इस कंट्री का नेम है और यह यूके की ब्रेटेन की ओवर सी टैरिटरी है यह एक हिस्सा है यूके का बट आप एज आ इंडियन सेटिजन इसली वीजा ओनराइवल ले सकते हैं यहां का ब्रेटिश वर्जिन आईलेंड का बैसिकली इस की वीडियो में यह वीडियो अब मैंने शेंगन वीजा अप्लाई करना है शेंगन वीजा के लिए क्या क्या डॉकुमेंट्स है कैसी और कौनसी मैं ऐसी कंट्रीज विजिट करूँ ताकि जो मेरी है ट्रैवल हिस्ट्री ज्यादा स्ट्रोंग हो ठीक है मुझे एजली वीजा मिल जाए तो उसी के रिगार कि जो उसे यहां के सेटिजन्स हैं वो भी यूके के सेटिजन्स हैं उनको यूके का पासपोर्ट मिलता है जो भी ब्रिटिश वर्जिन आइलेंड का सेटिजन है वो यूके में जाकर रह सकता है वो भी यूके का सेटिजन है तो अब इंडियन्स के लिए कैसे आप इसली व होने विजा उन राइबल आप इसले ले सकते हैं आपकी रिटरन फ्लाइट टिकेटिस होनी चाहिए आपके पास प्रॉपर होटेल बुकिंग होनी चाहिए यह अच्छा रहे गा अगर आप किसी कोई टूर package ले लेते हो proper किसी registered company के थूँ तो वो आपके लिए ज्यादा beneficial रहेगा at the time of entry और third thing डोंसी है वो है funds यहाँ आपको maximum funds carry करने पड़ेंगे आपने साथ क्योंकि जोंसी यहाँ पर खच्चा है वो थोड़ा ज्यादा होता है और जोंसी यहाँ पर currency यूज होती है उसके बारे में मैं आपको बता दूँ यहाँ पर currency जो यूज हो रही है वो US dollars यहाँ United say dollar ही यहाँ पर यूज होता है क्योंकि यह country थोड़ा US के भी बलकु थोड़ा पास में पढ़ती है basically इस reason में दो islands है पहले virgin islands होता था बट वो डिवाइड होके एक British Virgin Island बन गया और एक US Virgin Island दोनों में 95 km का distance है US Virgin Islands में और British Virgin Islands में जो की Caribbean में पढ़ता है पोर्तरीकों के पास पढ़ता है तो easily as an Indian citizen हम US Virgin Islands का तो नहीं बट British Virgin Islands का जरूर हम visa on arrival ले सकते हैं funds की जैसे मैं भी बात कर रहा था कि क्या requirement होगी वो आपके पास per person date से 2 या dollar United से US dollars होना चाहिए आप carry करिए अपने साथ क्योंकि आप खर्चा थोड़ा ज्यादा होगा US के मताबिक होगा थोड़ा खर्चा अबट यह है कि अगर आप यह country travel करते हो तो एक आपकी passport की value बढ़ जाएगी आपकी travel history अच्छी बन जाएगी उसके बाद अगर आप UK का भी visa apply करते हो तो आपको UK का visa easily मिल जाएगा क्योंकि आपने एक UK की overseas territory already visit की हुई है उसमें आप proper आपने जब आपका तूर था जो से उतने ही दिन आप रहे हो तो उसका overseas नहीं करना है पहली बात तो यह है काफी लोग अब यह पूछेंगे कि jobs औगरा यह सिर्फ घूमने के purpose से मैं वीडियो बना र अगर आपने good travel history maintain करनी है अगर आप चाते हो कि अगर in future as a Indian citizen अगर हम में से किसी ने UK का यह शेंगन वीजा अपलाई करना है तो इसके लिए best option है कि वो पहले अच्छी travel history maintain करें फिर अपने proper documents भी यह अकेजा travel history पर इनी depend करेगा कि आपने एक बार British Virgin Island का टूर कर लिया और आप सीधा जाके US का वीजा अपलाई कर दो आपके बास proper documents होने चाहिए बैंक में funds होने चाहिए sufficient कि आप अपने आपको support कर पाओ जब आप UK का वीजा अपलाई करो यह शेंगन का वीजा अपलाई करो आपके job या business documents होने चाहिए आपकी ideas होनी चाहिए तो वो आप पहले ही maintain करना शुरू कर दोगी अगर आपको पता है अगर किसी का aim है कि उसने आप से 6 मीने बाद भी अपना वीजा अपलाई करना है तो वो पहले ही अपने accounts में transaction करना start कर दे यह नहीं कि अब काफी लोग क्या होते हैं क्या करते हैं कि bank में transactions maintain करने के लिए bank में fund show करने के लिए 14- 15 लाग रिपया कठा एक time में किसी से उधार पे लेके किसी से interest पे लेके डाल देते हैं bank के अंदर but वो transactions नहीं करते हैं ठीक है जो एक बार डाल दी है तो वो डाल दी है वो पड़े ही है तीन महीने तक वो हिली नहीं एक बार भी figure नहीं हिली ठीक है तो वो बिल्कुल transactions maintain करनी होती है daily basis पे आपके जोंसे खर्चे हो रहे है maximum कोशिश करें कि आप अपना transactions है वो अपने card से करें online करें ताकि आपके उसमें daily खर्चे शो किसी को कोई payment सेंड करनी है तो वो वो भी online ही करें ताकि आपकी एक अच्छी जोंसे bank statement maintain हो जाए ठीक है उसके बाद आपकी ITR है वो आप फिल कीजिए किसीने minimum भी करनी है वो भी फिल कर दो ऐसा कुछ ज्यादा तो है नहीं उसकी requirement ITR फिल करने की यह है कि आपको यह आगे जाके benefit ही आएगा benefit ही मिलेगा इस चीज़ का ठीक है तो यह British Virgin Island है तो इसमें आप जाके easily visit कर सकते वाज़ा इंडियन citizen आपक इस वीडियो में आपको बताई दिया है फ्लाइट्स का थोड़ा है फ्लाइट्स थोड़ी आपको देखनी पड़ेंगी वाया US की मत लेना वाया South America और वाया अपना Europe की ले लेना वो आपको ज्यादा beneficial रहेगा क्योंकि अगर आप US या Canada वाली फ्लाइट्स देखोगे तो आपको फिर अपना ट्रांजिट वीजा रिकॉाइड होगा पट फ्लाइट्स एजली मिल जाती है अगर हम सर्च करें तो तो अराउंड इसकी पट फ्लाइट्स की जोंसी कोस्ट है वो रिटर्न की आने जाने का फिर अराउंड एक लाग दस एक लाग भी से यार तक चला ज जाता है तो इतना मिनिमम आपको देशना पड़ेगा बट अगर मैं ओवर ओल बात करूं कि क्या खर्चा आएगा आपका प्रेटिश वर्जिन आइलेंड में विजिट करने का टोटल आप एक फिगर मैं आपको बताता हूं फोर लैक तक का खर्चा आपका प्रेटिश वर् बट यह है कि आपके गोड ट्रावल Еश्ट्य में हो जाएगी एक आप यूएस आह यूके की ओवर सेज्ट करोगे तो तो आपको पता ही है कि अगर एक आप यूके की ओवर सेज्ट ट्रे ट्रेटिश कर रहें बट बड़ी बात है अठीक है आप जब इन प्यूचर आप कोई भी queries होती है तो please मैं एक पर फिर से request कर रहा हूँ comment section में आके जो भी आपको information चाहिए आप जिस video के regarding information चाहिए उस video के comment section में जाके आप मुझे simply comment कीजिए कि मुझे information चाहिए तो मैं आपकी query वहीं पर solve कर दूँगा आपको जो भी आपको questions होगे मैं आपको वहीं पर answer कर दूँगा please कोई भी number ना माँगा करें क्योंकि आप देखते हो कि कितने amount में लोग मेरे number माँग रहते हैं please सिदा एक comment सिदा ही आता है please send me your number please send me your number तो वह बात गलत हो जाती है मैं किसी को भी ऐसे number नहीं send कर सकता अपना क्योंकि मैंने आपको पहले बता दिया यह जोंसा YouTube है वो मेरा full time नहीं है ना ही मैं एक agent हूँ कि मैं आपके visa apply करवा सकूँ बट यह है कि मेरी एक कोशिश रहती है कि जो मुझे knowledge है वो मैं आप सब के साथ share करने की कोशिश करूँ है कि मेरी knowledge increase होगी क्योंकि आप से भी कोश सीखने को मिलेगा कहीं लोग होते हैं कि आहां भी काफी अच्छी suggestions देते हैं comment box में कुछ अलग information देते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है आप लोगों से भी सीखने से आप लोगों को through भी सीखने से मिलता है सिखने के लिए मिलता है मुझे तो एक यह तो आपने अगर कोई भी queries है comment section में comment कीजिए मैं आपको reply कर दूँगा like करो इस video को share करना पर friends and family के साथ और second thing जोंसे है अपना एक Russia के visa के regarding काफी information मांग रहे थे लोग कोई भी Russia Russia visit करना चाहता है Russia visa के regarding कुछ भी information चाहिए वो भी comment section में पूछ सकते हो कि क्या क्या documents requirement है कैसे आप visa apply कर सकते हो जाला कोई complicated नहीं है easily visa मिल जाता है आप comment section में पूछना तो आगर किसी को queries है मैं वो भी solve करने की कोशिश करूँगा ऐसी ही more videos लेके आता रहूँगा कि पूछा है वो आगे फाइदा उस चीज का जोसे Thailand Malaysia Singapore यह तो हर कोई visit कर चुका है ठीक है अब एक अची country थोड़ी visit करने का time आगे है कि ताकि आपके travel history good maintain हो जाए तब तक के लिए इस video में सर्फ इतना ही मिलते है next video में take care bye bye see you next video